नमस्कार बच्चों, नमस्कार। cbse द्वारा पूछे गए ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न की कड़ी में आज हम चैप्टर नंबर पाँच यानी समांतर श्रेणी या जिसको इंग्लिश में अर्थमेटिक प्रोग्रेशन कहते हैं उसका वीडियो लेकर के आया हूँ। इसमें जो विगत के प्रश्न पत्रों में इस चैप्टर से संबंधित जो प्रश्न देखा गया है उस पर चर्चा कर रहे हैं, किस किस तरह के प्रश्न आ रहे हैं और, अ, कैसे ये बनते हैं। तो देखिए, इस चैप्टर में सिर्फ दो फॉर्मूला है, पूरा चैप्टर उसी दो फॉर्मूले पे आधारित है। इसमें पहला आता है ए एनवा पद के लिए ए एन बराबर में A one plus N minus one और डी, और एस एन यानी एन पदों का योग एस एन बराबर होता है N by two two A one plus N minus one और डी, या इसको एक्सपेंड करके ये भी लिख सकते हैं एन बाई टू और A one plus A N plus N minus one D को हम कहते हैं एनवा टर्म यानी ए एन, जिसको लास्ट टर्म ही कह सकते हैं। ये फॉर्मूला है। यहाँ पे एन नंबर ऑफ टर्म यानी पदों की संख्या है और ए वन पहला पद है और ए एन एनवा पद है और एस एन जो है एन पदों का योग है और डी है सार्व अंतर, समांतर श्रेणी, जिसका नाम से ही अंतर है, समान हो अंतर जिस श्रेणी में, जिस सीरीज में, जिस क्रम में समान अंतर हो, यानी सबके बीच में स-, एक समान अंतर हो तो उसको समांतर श्रेणी कहते हैं। आइए इसके प्रश्न पे किस किस तरह के प्रश्न आते हैं उस पे चर्चा करते हैं, देखते हैं किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं इस चैप्टर से। इसमें दिया हुआ है root eight, root eighteen, root thirty two का अगला पद क्या होगा। देखिए यहाँ पे यदि हम दोनों के बीच के डिफरेंस निकालेंगे तो आपको दिक्कत आएगी। ये कहेंगे, कुछ बच्चे कहेंगे ये एपी में है ही नहीं, लेकिन इसको ध्यान से देखेंगे तो ये एपी में बनता है कि नहीं बनता है। एपी में कैसे बनेगा जब ये ए वन हो गया, ये ए टू हो गया और ए थ्री हो गया, दोनों के बीच में एक जैसा अंतर है। तो इसको हम ठीक से देखते हैं तो इसको हम रूट एट को लिख सकते हैं two into two into two, यानी जिसका जोड़ा बन जाता है उसको बाहर निकालते हैं तो ये हो जाएगा टू रूट टू। और रूट एटीन का भी ऐसे ही निकालेंगे तो ये two three into three two two हो जाएगा, यानी थ्री का पेयर बन गया तो ये बाहर आ गया तो ये हो जाएगा थ्री रूट टू। इसी तरह ये बत्तीस जो है two into two into two into two, पांच बार दो आएगा, दो दूनी चार, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, तो इसमें से इसका जोड़ा बन रहा है, इसका जोड़ा बन रहा है, तो दो दूना चार और रूट दो। तो देखिए दो रूट दो पहला है, तीन रूट दो दूसरा है, चार रूट दो, तो अगला क्या होगा आपको पता है पाँच रूट दो। तो पाँच रूट दो या लिख दीजिए, या पाँच का स्क्वायर क्या होता है पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, अंडर रूट फिफ्टी भी लिख सकते हैं, दोनों सही है। ठीक है, आप ये भी लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं। ठीक है, अगला पद क्या होगा, तो देख करके कंफ्यूज ना करें, किस तरह से प्रश्न आता है उसको देखें। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अगला है इनमें से कौन एपी में नहीं है। ये एपी में दिया हुआ कुछ ये चार जो क्वेश्चन है, चार ऑप्शन है, उसमें से कौन सा एपी में समांतर श्रेणी में नहीं है, which of these are not in AP. तो देखिए इसके बीच का डिफरेंस देखेंगे, इसके बीच का डिफरेंस एक और चार के बीच का डिफरेंस करेंगे तो क्या होगा तीन, और इसके बीच का भी तीन, तो ये तो है। इसमें देखिए अंतर क्या है, पाँच में से माइनस दो और माइनस दो और माइनस माइनस पाँच करेंगे, A two minus A one होता है, तो ये, ये प्लस पाँच हो जाएगा, तो इसको करेंगे तो तीन आया, और इसको भी करेंगे तो तीन आया। इसके बीच में देखते हैं तो ये, तो ये भी है, इसके बीच में देखते हैं तीन और चार सात, और सात में चार जोड़ने पे बारह हो रहा है, ग्यारह हो रहा है, तो यानी इसके बीच में तो तीन का डिफरेंस है, चार का, इसके बीच में पाँच का डिफरेंस है, तो ये नहीं है। और यहाँ पे एक ग्यारह तीन चौदह और तीन सत्रह, यानी देखने ही से पता चल जा रहा है इसमें कॉमन डिफरेंस सेम है। तो जिसके में कॉमन डिफरेंस एक जैसा है, इसमें इसमें है, इसमें नहीं है, तो ये समांतर श्रेणी में नहीं है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अगला है सौ से दो सौ के बीच सम संख्याओं का योग क्या होगा। तो देखिए जब बीच की बात आती है तो ना एक सौ आएगा ना दो सौ आएगा, यानी इसके बीच की संख्याओं को जब निकालना होता है, जैसे आपसे कहा जाता है एक से पाँच के बीच, तो एक भी हटाना है और पाँच भी हटाना है इसके बीच, और एक से लेके पाँच तक कहा जा रहा है तो यहाँ पे दोनों काउंट होगा, तो उसी को ध्यान रखिए। इसमें कह रहा है सौ से दो सौ के बीच में सम संख्याओं का योग निकालें, तो इसको निकालने के लिए वैसे लेंदी भी प्रोसेस है, लेकिन आपको हम जो दो फॉर्मूला है उसी पे आधारित सवाल दिखा रहे हैं, उसी को यूज करके सवाल हल निकालना सिखाना चाह रहे हैं। तो देखिए पहला पद दिया हुआ ये एक सौ जो है वो काउंट नहीं होगा, अगला है एक सौ दो होगा, अगला एक सौ दो होगा, एक सौ दो, और उसके बाद की सम संख्या क्या होगी एक सौ चार, इस तरह से। और लास्ट वाला क्या है दो सौ से पहले, क्योंकि बीच में कह रहा है तो उससे पहले यानी एक सौ अट्ठानवे होगा। तो लास्ट टर्म निकल गया और ये निकल गया। नंबर ऑफ टर्म निकालना है, पहले एन निकालना है, क्योंकि हमारे पास जो फॉर्मूला है वो एस एन बराबर होता है N by two two A two A या A one plus last term भी लिख सकते हैं। वन नाइन मतलब ए एन भी लिख सकते हैं, ये ए एन हो गया ये और पहला पद ये हो गया। तो आप डी देखिए क्या है, डी तो इसके बीच का डिफरेंस दो है, तो पहले एन निकालना है। ए एन दिया हुआ है आपके पास वन नाइन्टी एट, ठीक है, कितनी पदों की संख्या होगी, तो A one plus N minus one और डी बराबर में वन नाइन्टी एट, और ए वन क्या है दिया हुआ, यहाँ पे देखिए ए वन दिया हुआ एक सौ दो, एक सौ दो, और एन नहीं पता है, एन माइनस वन नहीं पता है, और डी दिया हुआ है दो, दो का क्योंकि सम संख्या है, दो का अंतर है, तो ये हो गया वन नाइन्टी एट। अब इसको ये साइड चेंज करें, या तो यहाँ से आप पहले इसको सॉल्व करके भी निकाल सकते, या नहीं तो एन माइनस वन और इंटू टू बराबर में वन नाइन एट और माइनस वन जीरो टू करें, तो ये घटाते हैं तो क्या आएगा, नाइन्टी सिक्स आएगा। ठीक है, तो N minus one is equal to हो जाएगा नाइन्टी सिक्स का आधा, टू से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा फोर्टी एट। ठीक है, तो एन बराबर में हो जाएगा फोर्टी एट प्लस वन, तो फोर्टी नाइन, उनचास पद हो गए, तो एन निकल गया। अब हमारे पास ये फॉर्मूला है एस एन बराबर में, तो एस एन क्या है, एन बाई टू, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आया था अड़तालीस और एक उनचास, उनचास का बटे दो, उनचास बटे दो, और ए वन दिया हुआ है आपके पास एक सौ दो और प्लस लास्ट टर्म दिया हुआ है वन नाइन्टी एट, इसको करेंगे तो ये हो जाएगा उनचास बटे दो और ये हो जाएगा, इसको जोड़ेंगे तो तीन सौ, इसको गुना करें तो ये हो जाएगा एक सौ पचास, एक सौ पचास को उनचास से गुना करेंगे तो ये आएगा seven three five zero, seven three five zero, इसका आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, इसका आंसर आएगा seven three five zero. Next answer देखते हैं, इसमें कह रहा है दो सात बारह का दसवां पद ज्ञात करिए। दसवां पद क्या है, tenth term of two seven twelve. तो इसका देखिए सबसे पहले पहला पद क्या है, ए वन, ए वन बराबर में टू है, ए टू बराबर में दिया हुआ है सेवन है, ए थ्री बराबर में दिया हुआ है ट्वेल्व। तो एन निकालना है, एन बराबर में दस है, तो पहले हमें डी निकालना होगा, डी बराबर में A two minus A one. सबसे पहले देखें जो कि ए पी में है कि नहीं है, तो इसके बीच का अंतर पाँच है, इसके भी बीच का अंतर पाँच है, तो यानी एपी में है तो यानी सात में से दो गया तो ये हो गया पाँच, तो डी निकल गया पाँच। तो ए टेन निकालना है। ए टेन का फॉर्मूला क्या है हमारे पास? ए टेन के लिए हमारे पास फॉर्मूला है A one plus A ten बराबर में A A one plus nine D, nine D यानी दस में से एक कम होता है तो नाइन डी लगा दिए तो ये क्या हो गया, पहला है दो प्लस नाइन, नाइन का नाइन और डी की वैल्यू फाइव है तो कितना हो गया, नाइन फाइव या फोर्टी फाइव और टू ऐड करेंगे तो फोर्टी सेवन, इसका दसवां पद हो गया फोर्टी सेवन। नेक्स्ट देखते हैं, यदि अगला सवाल है, यदि टू एक्स और एक्स प्लस टेन और three x plus two A P में हो तो एक्स का मान होगा। देखिए जब तीन पद, तीन क्रमागत पद दिए होते हैं तो क्या होता है, देखिए जैसे ए वन दिया होता है और ये ए टू होता है और ए थ्री है, तो एक फॉर्मूला इससे बनता है। वैसे दोनों का अंतर बराबर होना चाहिए तो उससे भी बना सकते हैं। देखिए और इसका वैल्यू क्या होता है, A plus A one plus two D होता है और ये ए वन और ये होता है A plus A plus D यानी एक डी वन डी। तो इसको इसको जोड़ेंगे तो क्या होता है, two A plus two D यानी इसका दुगुना। तो यानी क्या होता है, पहला पद और तीसरे पद को जोड़ने पे दूसरे पद का दुगुना होता है। इसी फॉर्मूले से बना है तो उसी का यहाँ पे यूज किया गया है। या चाहें तो आप ऐसे भी बना सकते हैं, दोनों के डी को दोनों तरीके से बना सकते हैं, दोनों के डी को आप बराबर करके बना सकते हैं। एक तो चाहें तो इसको आप ऐसे कर सकते हैं, टू बीच वाला जो पद है दो गुने x plus ten equal to हो जाएगा इसकी, इसका इसका सम यानी two x plus three x plus two इसका सम। तो ये करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स प्लस ट्वेंटी, इसको मल्टीप्लाई करेंगे और ये हो जाएगा आपको दो एक्स और तीन एक्स पाँच एक्स प्लस दो, ठीक है। तो एक्स वाले एक साइड और बिना एक्स वाले एक साइड, एक्स वाले को इधर ले आए तो और बिना एक्स वाले को इधर ले आए तो ये हो जाएगा टू ट्वेंटी में से टू गया और ये हो जाएगा पाँच एक्स में से दो एक्स गया तो ये हो जाएगा आपका अठारह और ये हो जाएगा तीन एक्स। तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी अठारह बटे तीन, तो छः। तो इससे ये हो गया। और नहीं तो इसको हम तीनों को अलग इस चाहें तो अलग विधि से भी कर सकते हैं। इसमें दोनों का डी बराबर करके, यानी इसमें से A two minus A one, A two में से ए वन गया की वैल्यू डी आएगी, और ये भी ए थ्री में से ए टू गया, ये भी डी आएगा, तो उससे भी करके आप बना सकते हैं। देखिए कैसे बनाएंगे, इसमें से इसको, इसमें से इसको घटाएं तो आ, मतलब टू एक्स, एक्स में से x plus ten, x plus ten minus two x is equal to हो जाएगा three x, three x plus two और माइनस ये घटाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस एक्स माइनस टेन। तो यहाँ पे घटाने पे क्या आ जाएगा, टेन माइनस एक्स, और इधर पे घटाएंगे तो थ्री एक्स में से एक्स गया तो टू एक्स, और टू है और ये माइनस, ये हो जाएगा टेन, जब माइनस करेंगे तो ये माइनस है तो ये हो जाएगा माइनस टेन में से दो गया तो माइनस एट, तो एक साइड करें तो ये हो जाएगा दस और आठ अठारह, इधर आएगा और ये उधर जाके प्लस हो जाएगा तो थ्री एक्स, तो फिर वही आ गया एक्स बराबर में थी। तो दोनों तरीके हैं, आपको जिस तरीके से बनाना है उस तरीके से बना सकते हैं। नेक्स्ट सवाल देखते हैं कैसा आया। देखिए इस तरह के प्रश्न अक्सर आते हैं। सत्रह से विभाजित होने वाले तीन सौ तक कुल कितनी संख्याएं हो सकती है, या ऐसा दे दिया जाए तीन से विभाजित होने वाले या तीन के विभाजित होने वाले दो सौ से दो, तीन सौ के बीच कितनी संख्याएं हो सकती है, तो उसके लिए ध्यान रखिए। देखिए क्या है, सबसे पहले सत्रह से विभाजित होने है, सत्रह से विभाजित होने वाले तीन सौ तक कुल कितनी संख्याएं होंगी। How many numbers will be divisible by seventeen from up to three hundred, तीन सौ तक। तो सबसे पहले तो आपको तीन, पहला जो है सत्रह है, सत्रह चौंतीस है, तो इस तरह से बहुत सारी संख्याएं, बहुत सारे ये आता है जो कि सात से डिविजिबल वाली कितनी संख्याएं दो सौ पचास से तीन सौ के बीच हो सकती है। तो इसके लिए देखिए, तो यहाँ पे हमने सबसे पहले तीन सौ को रख लिया और सत्रह से डिवाइड किया तो सत्रह एकम सत्रह और ये आ गया तेरह। सत्रह का पहाड़ा पढ़ेंगे तो कितनी बार में एक सौ तीस से कम हो जाएगा, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस होता है, तो ये आ गया।
तो आप यहाँ पे सत्रह चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं, सत्रह ये बन जाएगा, नहीं तो कितनी टर्म है ये निकालने के लिए इसके बीच में आपकी कोई संख्या भी दे सकती है। तो देखिए क्या करेंगे, तो ए वन तो आपको निकल गया, ए वन दिया हुआ है सत्रह, डी निकल गया आपके पास इसका डिफरेंस सत्रह, डी बराबर में भी सत्रह, ए वन भी सत्रह, तो और ए एन दिया हुआ है आपका, जब हम ये घटाएंगे तो तेरह आएगा सब्सट्रैक्ट करने के बाद, ग्यारह आया सब्सट्रैक्ट करने के बाद, तो तीन सौ में से ग्यारह घटा लेंगे तो क्या आ जाएगा, तीन सौ में से जब हम ग्यारह घटाएंगे, जो रिमाइंडर बचा, तो तीन सौ में से ग्यारह घटाए तो क्या आएगा, तो ये घटाने के बाद जब हम देखते हैं तो आता है टू और एट नाइन। अब इसको हम देखेंगे, ये ए एन निकल गया, ए एन बराबर में टू ए का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one D, तो ए क्या है, A one plus N minus one और डी, तो ये टू एट नाइन है। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो क्या आता है, यह भी सत्रह आना चाहिए। तो ए वन है आपके पास सत्रह प्लस एन माइनस वन का पता है और ये भी है सत्रह बराबर में टू एट नाइन। चाहे तो इसको इधर कर ले या यहाँ सॉल्व करें सत्रह, इसको करेंगे तो सत्रह एन और माइनस सत्रह ये कट गया और टू एट नाइन, तो ये हो जाएगा सत्रह एन बराबर में टू एट नाइन, तो एन बराबर में हो जाएगा टू एट नाइन अपॉन में सत्रह, तो ये करेंगे तो ये हो जाएगा सत्रह सत्रह है एक सौ दो सौ उन्नीस टू एट नाइन। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं कैसे आता है। अगला सवाल है, यदि किसी एपी का, यदि किसी एपी का सातवें पद का सात गुना यानी ए सेवन, ए सेवन का सात गुना और ग्यारहवें पद का ग्यारह गुना यानी ए ग्यारह का ग्यारह गुना बराबर है, तो एपी का अठारहवां पद ज्ञात करें। तो ए एटीन निकालना, ए एटीन बराबर में व्हाट. तो कई बच्चे उसको देख करके ही घबरा जाते हैं। देखिए, और ये बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है। ए सेवन क्या है, A plus N minus one D होता है ए एन का, तो यानी इससे एक कम डी, तो ये हो जाएगा ए प्लस सिक्स डी और इसका सात गुना, और ये है ए ग्यारह, तो यानी ए प्लस टेन डी और इसका ग्यारह गुना, दोनों बराबर है। तो देखिए ए प्लस ये सात से गुना करें तो सेवन ए हो जाएगा और ये सात के बयालीस डी और ये हो जाएगा ग्यारह ए और ये हो जाएगा ग्यारह को दस से करेंगे तो एक सौ दस डी। ठीक है, जब हम इसको सेवन ए को एक साइड लाएंगे, डी वाले ये ए है और ये डी है, तो ए वाले एक साइड और डी वाले एक साइड लाएंगे, तो ये इधर ले आए तो सेवन ए माइनस ग्यारह ए बराबर में हो जाएगा एक सौ दस डी और माइनस ये इधर जाएगा बयालीस डी।
इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो आएगा माइनस चार डी, चार ए, और इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा सिक्सटी एट डी। तो ए बराबर हो जाएगा sixty eight sixty eight D upon में चार, तो यानी इसको करेंगे और ये माइनस में तो ये हो जाएगा सत्रह डी, माइनस सत्रह डी। अब देखिए यहाँ पे हम सजाएंगे, यदि हम इसको सॉल्व करते हैं तो क्या आता है, ए ए वन प्लस सत्रह डी है, सत्रह डी। अब यहाँ पे ए वन की वैल्यू क्या आया है, ए वन की वैल्यू आया है, यहाँ पे ए वन की वैल्यू आया है सत्रह, माइनस सत्रह डी, तो यहाँ पे हमने लिख दिया माइनस सत्रह डी, माइनस सत्रह डी बराबर और प्लस सत्रह डी is equal to cut करके जीरो हो जाएगा, तो बराबर में जीरो, तो आंसर आएगा इसका जीरो। ठीक है, अब इंटरेस्टिंग है, यानी कहता है एपी का सेवेंथ टर्म का seven times and eleventh term का eleven times are equal, then find the eighteenth term of that AP. तो यहाँ पे भी देखिए इससे बनता है, यदि इसका सातवां पद दिया हुआ, सातवें पद का सात गुना और ग्यारहवें पद का ग्यारह गुना, तो दोनों के बीच ग्यारह सात अठारहवें पद जीरो हो जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट है दो अंकों की सभी विषम संख्याओं का योग क्या होगा। तो दो अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होती है, सबसे छोटी संख्या तो दस होती है, लेकिन ये तो सम है, तो आप सबसे छोटी विषम संख्या क्या होगी दो अंकों वाली, तो ग्यारह, और सबसे बड़ी क्या होती है निन्यानवे, निन्यानवे भी एक विषम संख्या है। तो उसका जोड़ कह रहा निकालने के लिए, तो ग्यारह फिर तेरह आएगा तो डी निकल गया, और ये ए एन दिया हुआ है। तो अब देखिए एन निकालना होगा, ए एन बराबर में दिया हुआ है निन्यानवे। अब ए क्या है, A plus N, A one plus N minus one और डी is equal to निन्यानवे। तो ए वन क्या दिया है आपके पास ग्यारह, और एन नहीं पता है, और डी की वैल्यू इसमें से घटाएंगे तो डी की वैल्यू दो आ गया है, तो ये हो गया निन्यानवे। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, ग्यारह या उधर आकर के ग्यारह घट जाएगा, तो एन माइनस वन और two is equal to ninety nine minus eleven, यानी हो जाएगा एटी एट, और टू से डिवाइड करेंगे N minus one is equal to हो जाएगा एटी एट बाई टू, यानी इसको करेंगे तो हो जाएगा फोर्टी फोर। तो एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, एन is equal to हो जाएगा फोर्टी फोर और वन फोर्टी फाइव। तो अब हमारे पास एन निकल गया और यहाँ पे आपके पास ए एन दिया हुआ है, तो एस एन का फॉर्मूला लगाएं। एस एन बराबर में क्या होता है, एस एन बराबर में होता है N by two two A या ए प्लस एन A one plus A N, तो इसका लगा है तो यहाँ पे हमारे पास आ गया था फोर्टी फाइव, एन बराबर में फोर्टी फाइव, तो यहाँ पे हम लगाए forty five, forty five by two और ए वन दिया हुआ है आपके पास ग्यारह और ये है निन्यानवे, इसको जोड़ेंगे तो हो जाएगा एक सौ दस, फोर्टी फाइव अपॉन में टू और इंटू एक सौ दस, ठीक है। तो इसको करेंगे तो ये हो जाएगा फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव को जब फोर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होता है, इसका वैल्यू होता है, जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होता है चौबीस पिछहत्तर या दो, दो हज़ार, दो हज़ार चार सौ पिछहत्तर, इसका ये आंसर होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट है, यदि A B C A P पे हो तो इसकी वैल्यू क्या होगा। तो देखिए ये लगातार तीन टर्म जो ए पी में होता है तो आ, क्या होता है, एक बार हम, हमने बताया था जो दोनों के बीच का मतलब सार्वंतर एक जैसा होता है, तो सार्वंतर यानी B two minus B minus B minus A बराबर में सी माइनस बी बराबर होता है। तो यही तो ये कह रहा है, यानी उसको पलट दीजिए, माइनस कॉमन ले लीजिए दोनों साइड से, तो ये हो जाएगा ए माइनस बी और ये बराबर हो जाएगा बी माइनस सी, और ये A one A minus B upon में B minus C equal to क्या हो जाएगा वन। तो यहाँ पे इसका वैल्यू आया वन। देखने में कुछ अटपटा लगता है लेकिन है बहुत आसान। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। देखिए इसमें कह रहा है जो A P minus five minus ten और माइनस फिफ्टीन से लेके का अंत से दसवां पद ज्ञात कीजिए। तो अंत से दसवां पद करने के लिए हम कोई नया फॉर्मूला ना सीखते हुए उसी को क्या करेंगे, जो पहले ए पी दिया हुआ है, जैसे ये माइनस पाँच, माइनस दस और माइनस पंद्रह, इस तरह से जो दिया हुआ है, तो माइनस एक हज़ार, उससे पहले का पद एक निकाल लें, क्या हो जाएगा, पाँच का अंतर है, तो ये क्या हो जाएगा माइनस नाइन नाइन फाइव। अब पलट दे, इधर वाला संख्या पहले ले आए, इधर वाले एपी को पहले लिखें, तो क्या हो जाएगा, इसको यदि हम पहले वाले को लिखते हैं, ये हो जाएगा नया एपी हो जाएगा माइनस एक हज़ार और फिर आ जाएगा माइनस नाइन नाइन फाइव, इस तरह से माइनस नाइन नाइन जीरो, अब ये हो जाएगा माइनस पाँच। तो अब इधर से यदि हम आपको कहें जो कि अंत से दसवां निकालें तो इधर से निकालना है, तो जब हम पलट दिए यानी इधर से दसवां निकाल सकते आसानी से वही फॉर्मूले से। ये हो गया आपका यहाँ पे इसके लिए ये हो गया ए वन या डी इसके बीच का अंतर और एन दिया हुआ है तो क्या हो जाएगा ए टेन, नए ए पी का ए दसवां जो हो जाएगा A A plus nine D, तो नाइन डी यानी उससे कम, तो नाइन डी के लिए अब हम ए वन जब हम लिखेंगे तो क्या हो जाएगा ए वन यानी ये माइनस एक हज़ार माइनस एक हज़ार और प्लस एन माइनस वन या तो दस नौ तो दिया ही है और डी की वैल्यू इसके यहाँ से माइनस नाइन नाइन फाइव से ये करेंगे तो प्लस फाइव हो जाएगा, तो मल्टीप्लाई करेंगे डी की वैल्यू फोर्टी फाइव आ गया, तो इससे माइनस जब करेंगे तो ये क्या होगा एक हज़ार में से माइनस फोर्टी फाइव मतलब प्लस फोर्टी फाइव सब्सट्रैक्ट होगा तो क्या हो जाएगा, जब एक हज़ार में से पैंतालीस सब्सट्रैक्ट करेंगे तो ये इसका माइनस नाइन फाइव फाइव आएगा इसका आंसर। ठीक है, अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। ये सवाल है प्रथम एन विषम संख्याओं का योग क्या होगा, यानी find the sum of first nth term of odd number, nth odd number. तो देखिए कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, आप उसी फॉर्मूले को डेराइव कर सकते हैं, यानी हम कोई नया फॉर्मूला नहीं सीखेंगे। प्रथम तो यहाँ पे यहाँ पे कह रहा है प्रथम एन विषम संख्याओं का योग याद कीजिए, यानी फर्स्ट एनथ टर्म का सम, एनथ ओल्ड टर्म का एक सम निकालना है। तो देखिए यहाँ पे क्या हो गया, पहला टर्म हो गया एक, फिर तीन, फिर पाँच, फिर एन पद तक, एनथ टर्म तक, एन एनथ टर्म। तो हमें नहीं पता है तो पहला पद क्या है, एस एन बराबर क्या होता है, N by two, two A, two A plus N minus one और डी। इसी से देखिए फॉर्मूला बन जाता है और कुछ ज़्यादा चीज़ नहीं है। तो एन बाई टू है ही एन पदों का, टू और ए क्या है हमारे पास एक है, यानी दो एकम दो, एन नहीं पता है, एन पद दिया हुआ एन पद और वन, और डी की वैल्यू इसमें से जब अंतर आएगा तो दो, तो इसको हम करते हैं सॉल्व, तो क्या होता है एन बाई टू और ये हो जाएगा टू प्लस इसको करते हैं टू एन माइनस टू, ये ये कट गया। अब क्या होगा हमारे पास, आ, हम यदि इसको करते हैं तो ये हो जाता है एन बाई टू और एन टू एन, ये तो कट गया तो टू एन हो जाएगा, तो यानी क्या हो गया ये टू से टू कट गया यानी एन स्क्वायर। ये होता है एन पदों का योग, तो ये हो गया एन स्क्वायर। ठीक है, अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। इसमें कह रहा है जो इस एपी का एनवा पद ज्ञात करना है, N A term of this AP. तो देखिए एनवा पद इसमें से कौन सा है, देखिए पहला ए वन बराबर में दिया हुआ है पाँच और ए टू is equal to दिया हुआ है दो, तो डी क्या हो जाएगा A two minus A one यानी माइनस तीन, इसको सब्सट्रैक्ट करेंगे, इसमें से इसको करेंगे। अब एनवा पद के लिए क्या होता है फॉर्मूला, ए एन बराबर में होता है two A one plus N minus one और डी। ठीक है, तो ए वन हमारे पास है पाँच, एन की वैल्यू हमारे पास नहीं है एन माइनस वन, और डी की वैल्यू आपके पास है, डी की वैल्यू आपने देखा तो यहाँ पे तीन है, तो माइनस तीन करें, माइनस तीन किए जब, जब हम तो इसको सॉल्व करते हैं तो क्या होगा, पाँच प्लस माइनस तीन को एन से करेंगे तो माइनस तीन एन और ये माइनस माइनस प्लस और ये तीन, तो क्या हो जाएगा पाँच तीन आठ में से तीन एन गया, आठ माइनस तीन एन, तो इसका आंसर होगा एट माइनस थ्री एन, तो जो कि ये है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पे सवाल दिया हुआ है ए फर्स्ट सम, यदि एपी के तीन पदों का योग नौ है, यानी sum of first three term of AP is nine and उसका गुणनफल चौबीस है, और उसको यदि हम गुना करते हैं तो चौबीस होता है, यानी तो क्या है एपी क्या है, तो कुछ आप चाहें तो इसको भी देख के बना सकते हैं, और नहीं तो यदि आप इसको सॉल्व करना चाहें तो क्या है ए वन ए प्लस, इसको यदि हम सॉल्व करते हैं तो इस तरह से हम रखते हैं जो कि बीच वाला टर्म एक जो तीन पद लिया जाता है ना, तो एक बीच वाला ए ले लिया जाता है, ए प्लस डी ले लिया जाता है पहला मतलब लास्ट वाला पद, और एक ए माइनस डी ले लिया जाता है। तो इसको योग करेंगे तो क्या हो जाएगा तीनों पद यानी नौ, तो यानी बीच वाला पद आपका निकल गया। इसको जब हम जोड़ते हैं तो ये ये कट जाएगा, तीन ए बराबर में नौ, तो ए बराबर में हो जाएगा तीन, तो तीसरा पद निकल गया तीन, तो ये तीसरा पद है, तीसरा पद है, तो मतलब बीच वाला पद। तो अब कह रहा है कि दोनों को गुणा करने, तीनों को गुणा करने पे चौबीस हो, तो डी निकालना है, यानी अब देखिए इसको यदि हम सॉल्व करते हैं तो एक हो जाएगा, पहला है थ्री माइनस टी और एक है थ्री और दूसरा है थ्री प्लस टी, इसको सॉल्व कर मल्टीप्लाई करेंगे तो चौबीस हो जाएगा यदि हम उससे करते हैं। तो देखिए इसको यदि हम सॉल्व किए तो क्या हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर माइनस डी का स्क्वायर, और ये तीन तो है तो इधर आकर के घट जाएगा, सब्सट्रैक्ट हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा तीन का स्क्वायर यानी नौ में से डी डी स्क्वायर हो गया बराबर में एट, तो अब ये आकर के इधर सब्सट्रैक्ट करेंगे तो ये हो जाएगा वन माइनस डी स्क्वायर, यानी डी इजकल टू बराबर में जीरो, यानी D square is equal to one. तो डी की वैल्यू हो जाएगी, डी की वैल्यू हो जाएगी प्लस माइनस वन, एक बार प्लस और एक बार माइनस। तो यदि हम रखते हैं तो तीन में से एक गया और दो गया, मतलब एक प्लस करेंगे तो तीन से एक घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, दो और एक जोड़ेंगे तो ये, यानी ये इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। देखिए अगला सवाल दिया हुआ, किसी एपी का एन एनवा पद ये दिया हुआ है। इस तरह के तीन नंबर या चार नंबर में भी सवाल आते हैं। ए एन दिया हुआ है या एस एन भी दिया होता है। तो देखिए इसका सार्वंतर निकालना है तो देखिए इसका एपी भी कह सकता है निकालने के लिए, या एन पदों का योग भी निकालने के लिए कह सकता है। तो देखिए ए ए वन बराबर में रखें, एन के बदले एक रखें तो क्या हो जाएगा, तीन प्लस चार को एक से गुणा करें तो चार एकम चार, यानी तीन और चार सात। ए टू हो गया कितना, तीन प्लस और एन के बदले दो रखें, चार गुने दो यानी आठ तीन ग्यारह। तो इस तरह से एपी भी कह सकता है, एस एन भी कह सकता है। तो देखिए ए थ्री बराबर में क्या हो जाएगा, तीन प्लस चार गुने तीन, तो चार तिया बारह, तीन पंद्रह। तो डी आपको जब निकालना होता है तो देखिए इसके बीच का अंतर निकालते हैं, दोनों एक जैसा होता है तो सात चार कितना ज़्यादा है तो चार ज़्यादा है, तो ये हो गया इसका आंसर। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। किसी एपी का प्रथम तीन पद ये दिया हुआ हो तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। इस तरह के सवाल हमने अभी एक और बनाया था। तो देखिए इसको आप चाहें तो ये वाला पद जो होता है इसका डबल यानी बीच वाले पद का दुगुना लास्ट और इसके फर्स्ट और लास्ट के पद के बराबर होता है, तो इससे भी कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे कर ले थ्री एक्स प्लस फाइव का दो two times is equal to first and last, यानी तो ये हो जाएगा थ्री एक्स माइनस वन और फाइव एक्स प्लस वन। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा आपके पास छः एक्स प्लस पाँच दूनी दस और ये तीन और पाँच पंद्रह एक्स, तीन पंद्रह x square, sorry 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 यहाँ पे प्लस करना है, यहाँ पे प्लस करना है इसमें दोनों पद को फर्स्ट एंड लास्ट को, तो तीन एक्स और पाँच एक्स यानी आठ एक्स हो जाएगा, आठ एक्स और ये वन और वन मिल करके कट जाएगा तो आठ एक्स हो गया। तो एक्स वाले को एक साइड, तो टेन बराबर में हो जाएगा एट एक्स माइनस छः एक्स गया, तो यानी टू एक्स, तो टू एक्स बराबर एट, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी फाइव। नेक्स्ट सवाल देखते हैं।
किसी एपी में, किसी एपी में d is equal to minus four दिया हुआ है और n is equal to seven हो, A n equal to four हो, तो ए का वैल्यू ज्ञात करें। तो ए एन बराबर में होता है, ए एन बराबर में होता है a plus n minus one और डी। तो ये दिया हुआ है आपके पास चार, तो बराबर में ए आपके पास नहीं पता है, पहला पद नहीं पता है, और कह रहा है एन, एन की वैल्यू दिया हुआ है सात में से एक गया तो सात में से एक, और डी की वैल्यू आपके पास दिया हुआ है माइनस चार, तो क्या हो जाएगा ए प्लस ये छः और को चार से करेंगे माइनस चार से तो चौबीस, छः चौक चौबीस माइनस चौबीस और चार इधर आकर के चार प्लस चौबीस इजकल टू हो जाएगा ए, यानी A equal to twenty eight answer. ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अगला है, यदि सम किसी एपी में ये दिया हुआ है बराबर में बत्तीस हो तो सार्व अंतर ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसमें देखिए कितने का अंतर है उतना ही डी भी होगा। अब इसको सॉल्व करते देखिए ए एटीन में से ये सवाल कई बार पूछता है, ए का अठारहवां पद और चौदहवें पद का अंतर बत्तीस है, तो इसी को इसमें लिखा गया लैंग्वेज में कहने के बदले समीकरण इक्वेशन में बताया है। तो ए एट फोर्टीन बराबर में थर्टी टू दिया हुआ है। तो देखिए जब इसको सॉल्व करते हैं तो ए फोर्टीन क्या होता है, ए प्लस इससे एक कम डी यानी सत्रह डी और ये माइनस हो जाएगा ए और प्लस तेरह डी बराबर में बत्तीस। तो देखिए ए ए प्लस सत्रह डी और ये ए माइनस तेरह डी इक्वल टू बत्तीस। जब इससे ये किए तो अब इसमें से ये घटाए तो कितना हुआ, तेरह चार सत्रह चार डी, चार डी इक्वल टू बत्तीस, तो डी की वैल्यू क्या हो जाएगा आठ चौक बत्तीस, तो आठ आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसमें कितने का अंतर था, चार पर ही डी आएगा। ठीक है, ये ध्यान रखें जितने का अंतर है उतना ही डी आएगा, तो चार डी बराबर बत्तीस, तो डी की वैल्यू आ जाएगी। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अब प्रथम दस सम संख्याओं का योगफल ज्ञात करना है। तो प्रथम दस सम संख्या क्या है? प्रथम दस सम संख्या है, पहला संख्या क्या है दो, फिर चार, इस तरह से। अब दसवां पद क्या होगा नहीं पता है, तो दसवां पद टेंथ टर्म, तो यहाँ पे n equal to ten हो गया, पहला पद ये दिया हुआ, दूसरा पद ये दिया हुआ, तो क्या हो जाएगा, फॉर्मूला है एस एन बराबर में एस एन बराबर में N by two two A two A plus N minus one और डी। अब देखिए यहाँ पे एस टेन निकालना है तो एन ये दस दिया हुआ है, दस सम संख्या हो तो दस बटे दो, और आपका दो है तो दो गुने दो, और एन क्या है दस दिया हुआ है, दस में से एक गया तो नौ, और डी इसमें अंतर कितना का है दो। तो जब हम इसको सॉल्व करें तो ये आ जाएगा आपके पास पाँच और ये चार और नौ दूनी अठारह, चार बाईस, बाईस पंचे एक सौ दस, यानी ये आ गया आंसर। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। इसमें जो दूसरे सवाल में दिया हुआ है इसका तीसवां पद ज्ञात करने के लिए, तो इसमें कोई ऑप्शन में ही एक गलती दिया हुआ है यहाँ पे। अब देखिए कोई लिखते समय कुछ मिस्टेक हो गई होगी। तीसवां पद दिया हुआ है तो ए ए वन आपके पास सात है, डी की वैल्यू दिया हुआ है, इसमें से घटाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस तीन। तो ए तीसवां पद निकालना है, ए तीस बराबर में क्या होगा, ए प्लस उनतीस डी हो जाएगा, एन माइनस वन डी। तो ए की वैल्यू आपके पास है सात और ये उनतीस और डी की वैल्यू माइनस तीन। जब इसको सॉल्व करेंगे तो एट्टी आता है, माइनस एट्टी। तो ये आना चाहिए यहाँ पे, ये माइनस एट्टी सेवन लिख गया है, माइनस एट्टी आना चाहिए। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। पहला सवाल जो दिया हुआ है, पहला पहला सवाल है एपी के इक्कीसवें पद ए इक्कीस इक्वल टू बारह सौ पचास, तो S twenty one, S twenty one equal to दिया हुआ है बारह सौ पचास और एस ट्वेंटी इक्वल टू दिया हुआ है बारह सौ। तो ये क्या है, इक्कीस पदों का योग, ये बीस पदों का योग, तो उसमें इसमें एक एक्स्ट्रा है, यानी ए इक्कीस बराबर में हो जाएगा एस ट्वेंटी वन में से एस ट्वेंटी जाएगा तो ये हो जाएगा एस इक्कीसवां पद। तो बीस, ये बीस पद का जोड़ है या इक्कीसवां पद जो आ जाने पे जुड़ जाएगा तो ये बीस पद घटा देंगे, तो इससे घटाने पे अंतर क्या आ रहा है, पचास का अंतर आ रहा है, तो इसका ये आंसर हो गया। ठीक है, तो इसके अंत में हमें जो सारा सवालों का वीडियो भी जो हमने बनाया है उसका question भी लगा रहा हूँ। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।